Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है एमसीक्यूज़ का है। मैंने आपको बताया था कि जैसे ही हमारी पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग की थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी, मैं आपको एमसीक्यूज़ दूंगा और ऐसे एमसीक्यूज़ जो प्रीवियस ईयर में आए हैं और अगर आप इन्हें कर लेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है बहुत ही अच्छी तरीके से बूस्ट होगा और समझ विकसित करते हुए अगर करेंगे तो परीक्षा में आने वाला कोई भी प्रश्न होगा पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग से जुड़ा हुआ, आप आसानी से कर लेंगे। तो आज हमारा दूसरा वीडियो है एमसीक्यूज का। पिछला वीडियो नहीं देखे हैं, थ्योरी का सेक्शन नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से पिछले वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो में अगर आपको कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो बिना समय गवाए हुए। चलिए मिलते हैं वीडियो में आगे।
तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग पर जो आधारित हैं, इनको शुरू करेंगे बिना समय गवाए हुए। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक करके जरूर जाइएगा। लाइक की कमी रह रही है, जितने लोग देखते हैं उनमें से कोई भी लाइक नहीं करता है, तो आप लोग लाइक करिएगा। देखिए पहला प्रश्न हमारा, वस्तु स्थायित्व का गुण जो है यह पियाजे की किस अवस्था में पाया जाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रियजनित गामक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। देखिए आपको पता होना चाहिए कि पियाजे महोदय ने संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाएं बताई थी? चार अवस्थाएं बताई थी इन्होंने। इंद्रियजनित गामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो आपको बताना है कि वस्तु स्थायित्व का गुण जो है संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में पाया जाता है। देखिए आपको पता होना चाहिए कि वस्तु स्थायित्व का गुण जो है ये इंद्रिय जनित गामक अवस्था में पाया जाता है। ये कहते हैं कौन? पियाजे महोदय। पियाजे महोदय कहते हैं कि इंद्रिय जनित गामक अवस्था में वस्तु स्थायित्व का गुण पाया जाता है। वस्तु स्थायित्व का गुण होता क्या है कि मस्तिष्क पर किसी भी चीज़ का चित्र अंकित हो जाना वस्तु स्थायित्व कहलाता है। यानी वस्तु जो है एकदम हमारे दिमाग पर स्थिर हो जाती है, स्थायी हो जाती है। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा इंद्रियजनित गामक अवस्था का जो समय होता है जन्म से दो वर्ष का होता है, तो मान लीजिए इस अवस्था के बीच में कोई बच्चा जो है वह लाल रंग के खिलौने से खेलता है और उसकी माँ इस खिलौने को कहीं छिपा देती है। ये जो खिलौना है इसे जो है कहीं छिपा देती है, तो बच्चा जो है उसी लाल रंग के खिलौने को ढूंढेगा क्योंकि उसका चित्र जो है उसके दिमाग पर छपा हुआ है, क्योंकि वह उसके साथ हमेशा खेलता है। तो वस्तु स्थायित्व का गुण जो है इंद्रिय जनित गामक अवस्था में पाया जाता है। बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा।
अगला हमारा प्रश्न है, सजीव और निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता है किस अवस्था में? पियाजे की किस अवस्था में जो है जो बच्चा होता है वह सजीव और निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता है, कौन सी अवस्था होगी? देखिए, सजीव और निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, जैसे मान लीजिए कोई बच्चा जो है किसी खिलौने से खेलता है और वह खिलौना ज़मीन पर गिर जाता है तो वह रोने लगता है और अपनी माँ से कहता है कि खिलौने को चोट लग गई है। तो जब उसकी माँ जो है उस खिलौने को प्यार करती है या फर्श पर गिर, जो जिस फर्श पर गिरता है अगर वह उसे मारती है तो वह खुश होता है। तो वो समझ नहीं पाता है कि खिलौना सजीव है या निर्जीव है। तो सजीव और निर्जीव में किस अवस्था में जो है वो अंतर नहीं कर पाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रिय जनित गामक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। बहुत ही शानदार ये प्रश्न है। देखिए, मैं आपको बता दूं, जो जन्म से दो वर्ष की अवस्था होती है वो इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है। इसमें जो बच्चा होता है इंद्रियों पर आधारित और शारीरिक क्रियाओं के जो क्रियाएं करता है, जो शारीरिक क्रियाएं करता है उसके आधार पर सीखता है। लेकिन सजीव और निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता है, ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में होता है। और ये अवस्था जो होती है ये दो से सात वर्ष की होती है। ठीक है, सजीव और निर्जीव में बच्चा अंतर नहीं कर पाता है। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। बताना है आपको सही मिलान। मैंने आपको बताया था कि आपको चारों अवस्थाएं जो है एकदम अच्छे से याद होनी चाहिए कि उनका क्रम क्या है और उनका आयु वर्ग क्या है। तो सही मिलान है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जन्म से दो वर्ष का होता है, इंद्रिय जनित गामक अवस्था दो से नौ वर्ष का होता है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष का होता है या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष का होता है। तो देखिए, मैंने आपको बताया था कि सबसे पहली अवस्था कौन सी है? इंद्रिय जनित गामक अवस्था। ये आपकी जन्म से दो वर्ष की होती है। उसके बाद दूसरी अवस्था आ जाती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जो दो से सात वर्ष की होती है। उसके बाद तीसरी अवस्था आ जाती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो सात से ग्यारह वर्ष की होती है। और चौथी अवस्था आ जाती है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो ग्यारह वर्ष से अधिक या ग्यारह से पंद्रह वर्ष के बीच में होती है। तो आपको कौन सा सही दिख रहा है? आपको बिल्कुल दिख रहा होगा सी वाला ऑप्शन, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो है ये सात से ग्यारह वर्ष की होती है और आपका यही वाला ऑप्शन प्रश्न के अनुसार सही होगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको प्रश्न समझ में आ रहे होंगे और आपको अच्छा लग रहा होगा कि ये प्रश्न जो है कितने आसान हैं। तो आसान भी हैं और अगर आपको थ्योरी अच्छे से पता होगी तो ये प्रश्न बहुत ही आसान है, लेकिन अगर आपको थ्योरी नहीं पता होगी तो यही प्रश्न जो है आपके लिए जी का जंजाल बन जाते हैं परीक्षा में कि ये प्रश्न कहाँ से आ गया भाई।
अगला है, विलोमीता का गुण किस अवस्था में नहीं पाया जाता है? विलोमीता होती क्या है? कि पलट ना पाना, जैसे किसी चीज़ को पलट ना पाना, ये होता है विलोमीता का गुण। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ कि यह एक विलोमीता का गुण जो है ऐसी अवस्था में पाया जाता है जिसमें अगर बच्चा हो, बच्चे को एक से सौ तक गिनती सिखा दी जाए, बच्चे को एक से सौ तक गिनती सिखा दी जाए, लेकिन उससे कहा जाए कि अब जो है आपको सौ से एक तक उल्टा गिनती लिखनी है, तो बच्चा नहीं लिख पाता है। अंदाज़ा लगाएँ कि कौन सी अवस्था होगी। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रिय जनित गामक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। पता है आप लोग क्या होगा इसका जवाब? देखिए इसका जवाब बहुत ही आसान है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। विलोमीता का गुण जो है किस अवस्था में नहीं पाया जाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में नहीं पाया जाता है। ठीक है, और मैं आपको बहुत सारी परिभाषाएँ नहीं, बहुत सारी विशेषताएँ बताता हूँ पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की। भाषा कौशल के विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण यह है, सजीव व निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता है बच्चा, सही अनुपात नहीं कर पाता है, अतार्किक चिंतन होता है इसमें, ठीक है, सही चित्र नहीं बना पाता है, पलटावी का गुण नहीं पाया जाता है, ठीक है, संरक्षण नहीं पाया जाता है, ठीक है, प्रतीक सिंबल का यूज जो है बच्चा इसमें करने लगता है, लक्ष्य केंद्रित व्यवहार भी जो है इसमें करता है, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार जो है इस अवस्था में करने लगता है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो विलोमीता का गुण जो है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न है आगमनात्मक तर्क, ये जो है किस अवस्था में पाया जाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रिय जनित गामक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो आगमनात्मक तर्क जो है ये पाया जाता है आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। देखिए आगमनात्मक तर्क तो तर्क जो होता है इसमें सबसे पहले एग्जाम्पल दिया जाता है, फिर एग्जाम्पल दे करके रूल बताया जाता है। ठीक है, तो आपका जो सी वाला ऑप्शन है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसमें जो है आगमनात्मक तर्क होता है। ठीक है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। और मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में पलटावे का गुण पाया जाता है, बच्चा इसमें सही अनुपात कर लेता है, मूर्त वस्तुओं पर आधारित चिंतन करता है, क्रम, आकार, भार और क्रमबद्धता आदि को समझने लगता है, दिनांक, दिन, महीना और वर्ष के बारे में भी बच्चा जानने लगता है।
अगला है प्रचलित योजनाओं में नवीन जानकारी जोड़ना, यह क्या कहलाता है? समायोजन, आत्मसातकरण, अनुकूलन या संतुलन। प्रचलित योजनाओं में नवीन जानकारी जोड़ना यानी आपको जो ज्ञान है उसमें कुछ और नई चीज़ें जोड़ देना, ये होता है आपका आत्मसातकरण, एसिमिलेशन। जैसे आपको सरल जोड़ आ रहे हैं तो कठिन जोड़ दे दिएगा तो आप पूर्व क्या ज्ञान जो है इसमें यूज कर लेते हैं। ठीक है, तो बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा इसमें। अगला है समीपस्थ विकास मंडल, ये क्या होता है? जेडपीडी, स्केफोल्डिंग, एमकेओ या नन ऑफ these. समीपस्थ विकास मंडल ये होता है ZPD, zone of proximal development. ठीक है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, ठीक है, ये होता है आपका जेडपीडी और यही होता है समीपस्थ विकास मंडल। ठीक है, एग्जाम में पूछा जाएगा कि जेडपीडी का पूरा नाम क्या होता है? Proximal zone of proximal development. यहाँ पर बच्चा जो होता है इसमें जो है बहुत अच्छा विकास करता है सहयोग के माध्यम से, और जो सहयोग होता है वो जिसके पास अधिक ज्ञान होता है बच्चों को वही सहयोग करता है, और जो सहयोग होता है वह थोड़े समय के लिए दिया जाता है। ठीक है, इसके फोल्डिंग क्या होता है? थोड़े समय की दी जाने वाली सहायता। M K O more knowledgeable other. पियाजे सर्वाधिक किसे महत्व देते हैं? समीपस्थ विकास मंडल, जैविक परिपक्वता, समाज और संस्कृति, नैतिक विकास। देखिए पियाजे महोदय जैविक परिपक्वता को काफ़ी महत्व देते हैं, समाज और संस्कृति को वाइगोत्स्की, नैतिक विकास को कोहलबर्ग। बी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होगा। अगला है पियाजे कहाँ के निवासी थे? स्विट्जरलैंड, रूस, अमेरिका या ब्रिटेन। तो पियाजे महोदय स्विट्जरलैंड के निवासी थे, वाइगोत्स्की रूस के, कोहलबर्ग अमेरिका के। तो पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होगा। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, व्यक्तिगत स्वार्थ से जुड़ी अवस्था है। नैतिक विकास का जो सिद्धांत है उससे जुड़ा हुआ यह प्रश्न है कि व्यक्तिगत स्वार्थ से जुड़ी अवस्था है प्रशंसा की अवस्था, सामाजिक समझौते की अवस्था, सार्वभौमिक नैतिक विकास की अवस्था या अहंकार की अवस्था। तो देखिए व्यक्तिगत स्वार्थ से जुड़ी हुई अवस्था है सामाजिक समझौते की अवस्था। जो भी व्यक्ति होता है इसमें वह व्यक्तिगत स्वार्थ से जुड़ करके काम करता है। ठीक है, जैसे करनौल सिंह जो थे वो इनकम टैक्स नहीं देना चाहते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि सरकार जो है वह उनका पैसा जो है बेकार के पुल और ब्रिज, जो पुल और ब्रिज होते हैं उनको बनाने में खर्च करेगी। तो व्यक्तिगत स्वार्थ से जुड़ी हुई नैतिकता होती है सामाजिक समझौते की अवस्था में। सार्वभौमिक नैतिक विकास की अवस्था, इसमें जो व्यक्ति होता है वह पूरे समाज के लिए काम करता है। ठीक है, तो सार्वभौमिक नैतिक विकास की अवस्था में जुड़े होते हैं, जैसे हमारे महात्मा गांधी, सरदार भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद जी। अगला प्रश्न है, विद्यालय प्रारंभ की अवस्था है। विद्यालय कब प्रारंभ होता है बच्चे का? छः वर्ष के समय से। छः वर्ष का जब पूरा हो जाता है तो विद्यालय आरंभ हो जाता है। इतना जो आपके लिए हिंट है, ये आपको पता होना चाहिए कि विद्यालय की अवस्था कब प्रारंभ होगी। तो आपको पता होना चाहिए कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष की होती है, इंद्रिय जनगामक अवस्था जन्म से दो वर्ष की, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष की, औपचारिक ग्यारह से पंद्रह वर्ष की। ठीक है, तो जहाँ पर छः आ जाए तो भैया यहाँ पर जो है छः आ जाएगा। तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो है ये विद्यालय प्रारंभ की अवस्था होती है। ठीक है, लेकिन आजकल जो है बच्चे तीन साढ़े तीन साल चार साल में चले जाते हैं, लेकिन जो सरकारी मानक है उस हिसाब से छः वर्ष है, तो इसको ध्यान रखिएगा। क्रम, आकार, भार और क्रमबद्धता जानने लगता है किस अवस्था में? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रियजनित अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। मैंने अभी आपको बताया था, इसका क्या जवाब होगा? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, अमूर्त चिंतन किस अवस्था में करता है? अमूर्त चिंतन समझ रहे हैं आप लोग? अमूर्त चिंतन क्या होता है? भावनाओं से जुड़ा हुआ चिंतन होता है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में अतार्किक चिंतन होता है। इंद्रिय गामक अवस्था में इंद्रियों और शरीर की क्रियाओं पर आधारित चिंतन होता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में जो चीज़ें होती हैं, जो चीज़ें आप छूते हैं, ठीक है, अपनी आंखों से देख लेते हैं, उस पर आधारित होता है। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में आपका क्या होता है? अमूर्त चिंतन होता है, क्योंकि भावनाएं जो है इसमें काफ़ी विकसित हो जाती हैं। भाई ग्यारह वर्ष से अधिक का बच्चा जो होता है उसमें इमोशंस को समझने की बहुत ज़्यादा क्षमता आ जाती है। इसी वजह से अमूर्त चिंतन आपका, ठीक है, या तार्किक चिंतन जो है ये आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में आ जाता है। हम बढ़ रहे हैं अपने चौदहवें प्रश्न की ओर। प्रश्न अगर आपको अच्छे लग रहे हो तो लाइक करिएगा। निगमनात्मक चिंतन होता है। निगमनात्मक चिंतन क्या होता है? पहले नियम बाद में एग्जाम्पल। तो मैं ये होगा आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में, इसी वजह से आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा। निगमनात्मक चिंतन मैंने आपको बता दिया है कि पहले रूल आएगा बाद में एग्जाम्पल आएगा। ठीक है, तो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में निगमनात्मक चिंतन होता है। अगला हमारा अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का और बहुत ही शानदार प्रश्न है। निकटवर्ती विकास का क्षेत्र होता है। उस सीखने के बिंदु को जब सहयोग वापस लिया जा सकता है, उस चरण को जब अधिकतम विकास संभव हो, उस विकासात्मक चरण को जब बच्चा सीखने की पूरी जिम्मेदारी लेता है। एक संदर्भ जिसमें बच्चा बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं।
तो यहाँ पर जो है क्या होगा, एक संदर्भ जिसमें बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं। निकटवर्ती विकास का क्षेत्र जिसे समीपस्थ विकास मंडल जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं, इसमें बच्चा सहयोग से सीखता है। ठीक है, किसी दूसरे के साथ सहयोग से सीखता है और बच्चा काम जो है स्वयं करने लगता है। तो उम्मीद है आपको प्रश्न अच्छे लगे होंगे।
तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। पंद्रह प्रश्न थे और आसान सा वीडियो था। अगर आप थ्योरी का सेक्शन अच्छे से पढ़े होंगे तो ये नॉर्मल से क्वेश्चन आपके लिए होंगे और आप एकदम चुटकियों में कर लिए होंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। Thank you.